हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ बना रही हूं मतर के पराठे तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है तो चले स्टार्ट करते वीडियो मैंने सबसे पहले कडाई लिया है उसमें मैंने अलसलो का uf चैनल इसान सबस्त दाला है है अब मंने टेबल स्कून जीरा डालने हूँ एधर ह 타 einge दाले इसमें यहांुआ अच्छे तरीके से हम भुरेंगे ज çıkar घ्क नो हो जाए इससे में हमम ग्रीजज का मीडियल miu रखेंगे ऐसे बहुत ए जी आच में बुझना है मीडियम फ्लेम पे हम इसे भुनेंगे अब में इसमें som Cu फश्वडि पाव्डरे डालकरürü के हम इस अच्छी के से मिलाएंगे डालेंगे लिए सबस्येंश अब होंगे और टेबल स्पून त्रॉस फैनी पाउडर हैं नाटे छहां पंसे पराथे नॅब भी कम त्रॉस प्रॉस त्रॉस जंगे अब देखिया हमारा मिक्शर जो बनके रेडी है अब हम इसे ग्यास का फ्लेम आफ कर देंगे और आटा का डो लगा लेंगे आटा का डो लगाने के लिए मैंने यहां पे लगबा 500 ग्राम आटा लिया है अब मैं उसमें वन टेबल स्पून नमक डालोंगे और वन टेबल स्पून अजवाइन डालेंगे अजवाइन डालने से यह बहुत ही काफी अच्छ होता है उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पाली डाल कर आटा लगा लूँगी आटा का डो बना लेंगे ये देखिए मेरा डो जो है वो बनके तयार हो गया है अब हम इसे रेस्ट के लिए 10 से 15 मिनिट के रेस्ट पर रख देंगे और इसके बाद हम अपना जो मसाला का मिश्रेट हमें इस मसाले को बहुत बारिक नहीं पिसने हलका दरदरा हो देखिए एक दिम ऐसा ही परफेक्ट हो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है और इस पेशली बच्चों को बहुत बसंद आएंगे इसे एक घर में जरूर ट्राई करें अब देखिए हमारा मिश्रन जो लोही लूँगी है बहुत जाए बढ़े और बहुत जाए जोटी होटी नहीं लेना है मिटियम साइज लेएंगे हमें दोनों अंहों अगुठें मident कर देंगे अर जोड बहुत जोड़ से को प्रेस नहीं करना है नहीं तो यूड़त रड़ाझ लगेंगे जड़ाकद अगर इस प्राट को कणले यह बहुत जादे पतले और बहुत जादे बोटे भी नहीं है अब हम पराठे को इसे अच्छी तरीके से सेखेंगे और सेखने के लिए आप यहां पे कोई भी कुकिंग ओयल का इस्तमाल कर सकते हैं या घी में घी से भी आप सेख सकते हैं अब देखें इसे हम दूसी तरफ च लाजवाब पराठे बने और साथ यह बेल आइकन को हिट करें जिससे आगे आने वाली और इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहने मिले इस पराथे को आप मेठी चट्नी के साथ या कैचप के साथ या फिर पुदेन धनिय पत्ति के चट्नी के साथ आप शर्फ कर सकते हैं मैंने यहां पर कैच एक्स वीडियो में थैंक यू